नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूं आपके साथ आरजे रजनी। राजनीति में आज का विषय है गेहूं बना सिरदर्द। जी हां, महीना भर पहले तक सरकार दावे कर रही थी कि इस बार देश में गेहूं का उत्पादन गजब का होगा। उम्मीद थी कि वह 11 करोड़ टन से ज़्यादा ही होगा और भारत इस साल सबसे ज़्यादा गेहूं निर्यात करेगा और जमकर पैसे कमाएगा। इसकी संभावना इसलिए भी बढ़ गई थी कि रूस यूक्रेन युद्ध के कारण दुनिया में गेहूं की कमी पड़ने लगी है। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि सरकार ने रातों रात फैसला लिया कि भारत अब गेहूं निर्यात नहीं करेगा। इसका पहला कारण तो यह है कि गेहूं का उत्पादन अचानक घट गया है। इसका मुख्य कारण मार्च, अप्रैल और मई में पड़ने वाली भयंकर गर्मी है। सरकार ने पिछले साल अपने गोदामों में 4.25 करोड़ टन गेहूं खरीदकर भर लिया था, लेकिन इस बार वह सिर्फ 2 करोड़ टन ही गेहूं ही खरीद पाई है। पिछले 15 साल में इतना कम सरकारी भंडारण पहली बार हुआ है। सरकार को उम्मीद थी कि इस बार 11 करोड़ टन से भी ज़्यादा गेहूं पैदा होगा और वह लगभग 1-1.5 करोड़ टन निर्यात करेगी। सरकारी अनुमान है कि इस साल गेहूं का उत्पादन 10 करोड़ टन से भी कम होगा। लगभग 4-5 करोड़ टन के निर्यात के समझौते हो चुके हैं और लगभग 1.5 करोड़ टन निर्यात भी हो चुका है। हजारों टन गेहूं हम अफगानिस्तान और श्रीलंका भी भेज चुके हैं। अब इस निर्यात पर जो प्रतिबंध लगाया गया है उसके पीछे तर्क यही है कि एक तो लगभग 80 करोड़ लोगों को निःशुल्क अनाज बांटना है और दूसरा यह है कि अनाज के दाम अचानक बहुत बढ़ गए हैं। 20-22 रुपये किलो का गेहूं आजकल बाजार में 30 रुपये किलो हो तक बिक रहा है। यह ठीक है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इस समय गेहूं के दामों में काफ़ी उछाल आ गया है और भारत उससे काफ़ी पैसा कमा सकता है, लेकिन सरकार का डर बहुत स्वाभाविक है कि यदि निर्यात बढ़ गया तो गेहूं इतना कम ना पड़ जाए कि भारत में संकट खड़ा हो जाए। सरकार की यह सोच व्यावहारिक है, लेकिन यदि गेहूं का निर्यात रुक गया तो हमारे किसानों की आमदनी काफ़ी घट जाएगी। उन्हें मजबूर होकर अपने गेहूं को सस्ते से सस्ते दामों पर बेचना होगा। इस समय सबसे बड़ी चांदी उन व्यापारियों की है जिन्होंने ज़्यादा कीमतों पर गेहूं खरीदकर अपने गोदामों में दबा लिया है, लेकिन गेहूं का निर्यात रुक जाने से उसके दाम गिरेंगे और इससे किसानों से भी ज़्यादा व्यापारी घाटे में उतर जाएंगे। सरकार चाहती तो निर्यात किए जाने वाले गेहूं के दाम बढ़ा सकती थी, उससे निर्यात की मात्रा घटती, लेकिन सरकार की आमदनी बढ़ जाती। वह किसानों से भी ज़्यादा कीमत पर गेहूं खरीदती तो उसका भंडारण दुगना हो सकता था। गेहूं के निर्यात पर रोक लगने के पीछे श्रीलंका से टपक रहा सबक भी है। इस समय देश में खाद्य पदार्थों की महंगाई से लोगों का पारा चढ़ना स्वाभाविक हो चुका है। राजनीति में अभी इतना ही। राजनीति को लिखा है प्रसिद्ध पत्रकार और लेखक डॉक्टर वेद प्रताप वैदिक ने। ध्यान रखिए, पानी बचाइए, सबको सिखाइए। बने रहिए हमारे साथ Radio Hindsthaan पर। नमस्कार।